Hello everyone, welcome to environment IAS. दोस्तों, आज के सेशन में हम एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक कवर कर रहे हैं जो लगभग पिछले अक्टूबर से न्यूज में है और अभी चल रहा है मई। तो इस झगड़े की एक शुरुआत होती है Israel और Hamas के बीच में जो वॉर चल रहा है उसकी शुरुआत होती है अक्टूबर सेवन को। अक्टूबर सेवन 2023 को इस लड़ाई की शुरुआत होती है। किस तरीके से शुरुआत होती है? तो बेसिकली जो फिलिस्तीन है वहां पर एक जगह जिसका नाम है Gaza पट्टी या Gaza Strip. Gaza Strip में जो रूल चलता है वो चलता है Hamas का। Hamas को कुछ कंट्रीज जो है नेगेटिव वे में लेते हैं, ठीक है, वो एक अलग बात है। लेकिन हुआ ये सात अक्टूबर को कि बेसिकली Hamas ने कुछ इजरायली लोगों को बंधक बना लिया और Israel पर अटैक किया, मिसाइल अटैक कर लिया। उसमें कई सारे इजरायली लोगों की मौत भी हो गई और इन्होंने बंधक बना लिया। यहां से लड़ाई की शुरुआत हुई। ये एक गलत कदम था, ठीक है, लेकिन यहां से लड़ाई की शुरुआत हुई। <coughs> सॉरी, इसके बाद में Israel ने काउंटर अटैक किया। तो उन्होंने Hamas, उन्होंने Israel ने ये प्रण लिया कि हम Hamas को पूरी तरीके से डिस्ट्रॉय करेंगे, ठीक है, हम इन बंधकों को छुड़वाएंगे और हम इंश्योर करेंगे कि Hamas का कहीं भी कोई ठिकाना बचे ही नहीं। इस तरीके से हम Hamas को जड़ से खत्म कर देंगे। Israel ने ये रेजोल्यूशन लिया था और इसके साथ में इस वॉर की शुरुआत हुई। पिछले छह सात महीने से लगातार ये वॉर जारी है और Israel के दो जो है वादे थे, दो कमिटमेंट थे, एक तो Hamas को पूरी तरीके से नष्ट करना और दूसरा बंधकों को छुड़वाना। ये दो कमिटमेंट थे। इस वॉर को बहुत जल्दी खत्म हो जाना चाहिए था, लेकिन अभी तक इसका कोई कंक्लूजन, कोई निष्कर्ष नहीं निकला है। ना तो Hamas पूरी तरीके से अभी जो है पूरी तरीके से जड़ से खत्म हो पाया है जैसा Israel ने कहा था, ना ही Israel अपने बंधकों को छुड़वा पाया है। ये लड़ाई लगातार जारी है और इस लड़ाई में जो लोग फंस गए हैं, जो इस लड़ाई का सामना कर रहे हैं, जो इसका दुख भोग रहे हैं, वो है फिलिस्तीन की आम जनता, महिलाएं, बच्चे, बूढ़े और अन्य नागरिक। इस लड़ाई के बाद में जो है अक्टूबर सेवन के बाद में ऑलमोस्ट थर्टी फोर थाउजेंड, चौंतीस हजार से ज्यादा फिलिस्तीनियन लोगों की डेथ हो चुकी है। इसके साथ में 75,000 से ज्यादा लोग जो है इंजर्ड हो चुके हैं।
क्योंकि लगातार जो है Israel ने मिसाइल लॉन्च की है, अटैक किया है, इस वजह से पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर, पूरा जो है इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो डैमेज हो गया है। Hospitals, medical facilities, bridge, road, बहुत सारा सब डिस्ट्रॉय हो चुके हैं, सब जो है खाक में मिल चुके हैं। इसके साथ में Humanitarian Crisis, जिसको हम बोलते हैं मानवीय आपदा, वो आ चुकी है, क्योंकि ये सारे लोग जो है एक तरीके से जेल में बंद है या कैद है, क्योंकि आप, ये जो पूरा का पूरा एरिया है Gaza पट्टी वाला एरिया, वो उसके बार्ब वायरिंग कर रखी है, तो लोग अंदर फंसे हुए हैं, इनमें निकलने और जाने के जो रास्ते सारे ब्लॉक है, तो लोग फंसे हुए हैं वहां पर, तो ये भी एक बड़ा मानवीय क्राइसिस आ गया है। इसके साथ में फूड इनसिक्योरिटी, फूड शॉर्टेज, लोग जो है भूखे मर रहे हैं, बच्चे महिलाएं भूखे मर रही है। आपने एक इंसिडेंट का नाम सुना होगा, एक इंसिडेंट के बारे में पढ़ा होगा कि जो है दो इजरायली ट्रक जो है खाना लेकर गए थे वहां फिलिस्तीन में, Gaza पट्टी में, और लोग जो है इतने भूखे मर रहे थे, महिलाएं बच्चे, कि वो ट्रक की तरफ टूट पड़े क्योंकि उनको इतनी भूख लग रही थी। इजरायली फोर्सेस को ऐसा लगा कि इन लोगों ने अटैक कर दिया है, तो इन्होंने गोलियां बरसाना शुरू कर दिया। ऑलमोस्ट सौ से ज्यादा लोगों की मौत हो गई थी उस इंसिडेंट में, पूरे वर्ल्ड ने उसको क्रिटिसाइज किया था। ठीक है, तो आप ये देखो कि वॉर शुरू हुई Israel और Hamas के बीच में, लेकिन भुगत कौन रहा है? आम जनता। ठीक है, और वर्स्ट Humanitarian Crisis जो है जनरेट हो गई है। इसका जो सॉल्यूशन ये है कि Ceasefire हो जाए। Ceasefire का मतलब Israel जो है अटैक करना बंद कर दे, Hamas भी काउंटर जो है आपस में लड़ना बंद कर दे, और यूनाइटेड नेशंस की निगरानी में एक दोनों ग्रुप जो है साथ में मिलकर बात करे और रिजोल्यूशन करे, जिन लोगों को बंदी बनाया है उनको छोड़ दे, यही इसका एंड कंक्लूजन है। लेकिन Israel जो है अपनी जिद पर अड़ा हुआ है और लगातार जो है हमले जारी है। Israel ने ये घोषित किया है कि हम लोग जो है Hamas को पूरी तरीके से जड़ से नष्ट कर देंगे, लेकिन एक नया ट्विस्ट और आ गया है इसमें। बेसिकली ये जो है Gaza पट्टी के कुछ एरिया को खाली करा रहे हैं, तो लोगों के बीच में एक डाउट और है कि कहीं ये पूरा का पूरा जो जमीन वाला हिस्सा है वो भी हथिया नहीं ले, तो इस तरीके के कंसर्न आ रहे हैं। इसी टॉपिक को हम कवर कर रहे हैं, Gaza Crisis a Humanitarian Catastrophe. ये आज के पेपर का आर्टिकल भी है, एडिटोरियल सेक्शन में ये आया है। So Gaza Crisis why in news. The ongoing conflict between Israel and Hamas in the Gaza Strip has escalated into a devastating humanitarian crisis. Despite proposal for the ceasefire, Israel has intensified its military offensive, leaving the Gaza Strip on brink of total collapse. तो बेसिकली जो है Ceasefire पूरी दुनिया चाहती है, यूनाइटेड नेशंस चाहता है, ठीक है, लेकिन Israel जो है रुक नहीं रहा है। Israel जो है पूरी तरीके से इंटेंसिफाई वॉर में इन्वॉल्व है।
स्टैगरिंग टोल ऑन सिविलियन, तो डेटा को देखते हैं, कैजुअलिटी या डेथ कितनी हुई है, तो 34,000 लोगों की डेथ हो चुकी है। 77,000 लोग जो है, 75,000 प्लस जो लोग हैं वो घायल हो गए हैं। डिस्प्लेसमेंट यानी अपना घर छोड़ के कितने लोग जा चुके हैं, तो पूरा Gaza के सारे लोग, आप ये देखो, nearly entire population of Gaza over 1.4 million people have been displaced. इतने सारे लोग जो है घर छोड़ के जा चुके हैं। तो आप इमेजिन करो एक सिचुएशन कि अपने खुद के घर को छोड़ के जाना पड़े तो बहुत दयनीय स्थिति है वहां पर। Famine and hunger, the United Nations has warned of a full blown famine in northern Gaza. United Nations ने कहा है कि Gaza पट्टी के जो उत्तरी भाग में पूरी तरीके से जो है भूखमरी वो उसकी परिस्थिति आ सकती है और लोग जो है भूख के मारे मरने लगेंगे। Israel एस्केलेटिंग offensive. अब Hamas तो ceasefire के लिए तैयार हो गया है, लेकिन अब Israel जो है ceasefire नहीं चाहता, Israel जो है युद्ध को बंद नहीं करना चाहता, तो rejected ceasefire despite Hamas acceptance of a ceasefire proposal by Qatar and Egypt, Israel rejected. Israel ने डील को रिजेक्ट कर दिया कि नहीं हम ceasefire नहीं करेंगे, ठीक है। Israel has ordered evacuation of over 1 lakh people from Rafah. Rafah एक सिटी है, Israel ने यह कहा है कि Rafah के 1 लाख लोग जो है अपने घर छोड़ दे और जो रेफ्यूजी कैंप में जाके रहे। अब जैसे Israel ने यह कहा है तो अगेन पूरे वर्ल्ड में ये एप्रीहेंशन या डाउट आ गया है माइंड में कि वो Rafah को खाली क्यों करा रहे हैं, कहीं ये ज़मीन जो है अगेन Israel अपने कब्जे में नहीं ले ले और फिर ये लोग कहाँ जाएंगे, इतनी बड़ी रिफ्यूजी क्राइसिस आ जाएगी, इतनी बड़ी मानवीय आपदा आ जाएगी या Humanitarian Crisis आ जाएगी, इसका क्या होगा। सीजिंग बॉर्डर क्रॉसिंग, इसके साथ में Israel ने ये किया कि जो Gaza पट्टी है इजिप्ट के साइड में वहां पर एंट्री गेट लगे हुए हैं, आने जाने का जो है रास्ता है वहां पर, उसको भी हथिया लिया है। Israeli forces have taken control of Gaza side of Rafah border crossing with Egypt, effectively controlling all entry points of the enclave and further isolating population. तो सारे के सारे एंट्री और एग्जिट के गेट जो है कैप्चर कर लिए हैं, तो बड़ी एक इंटेंसिव या टेंशन वाली सिचुएशन बन गई है। क्वेश्चनेबल मिलिट्री परफॉर्मेंस, अब हम सब जानते हैं कि Israel की जो एजेंसीज है या Israel की मिलिट्री है या डिफेंस कैपेबिलिटी के बारे में पूरी दुनिया जानती है कि किस तरीके से Israel ने कई सारे युद्ध जीते थे। लेकिन जब Hamas की बात आती है या अभी वाली चल रही बैटल की बात आती है तो यहाँ पर जो परफॉर्मेंस है वो मिक्स रेस्पॉन्स रहा है।
जो Israel ने ये कहा था कि हम Hamas को नेस्ता नाबूद कर देंगे या पूरी तरीके से डिस्ट्रॉय कर देंगे, वो ऐसा कुछ हुआ नहीं। उन्होंने जो है बंदियों को छुड़वाने की बात कही थी तो बंदी को अभी तक छुड़वा नहीं पाए हैं। So there is a question mark. Failure to defeat Hamas. Israel has failed to achieve its stated objective of defeating Hamas. Hamas और रेपुटेशन जो है थोड़ी डिमिनिश हुई है Israel की पूरे वर्ल्ड में, क्योंकि अब जो है सर जो है पानी जो है सर से ऊपर जा चुका है, बहुत दयनीय कंडीशन बन चुकी है। Invading Rafah, plan to invade Rafah. तो बेसिकली Gaza Strip में जो Rafah सिटी है, तो Israel का प्लान है कि उसको इन्वेड कर लें, उसको हथिया लें, ठीक है। पॉलिटिकल बैकलाश, तो बेसिकली बेंजामिन नेतन्याहू, तो नेता नेतन्याहू के ऊपर बहुत सारा प्रेशर है पूरे वर्ल्ड का कि आप सीज फायर करो, अब रुक जाओ, क्योंकि अब बहुत हो गया है। तो पॉलिटिकल बैकलाश या प्रेशर बढ़ गया है। International isolation, Israel risk further isolation on the global stage, including potential legal consequences at UN's top court. अब आपको ध्यान हो तो Israel के खिलाफ एक केस गया था जिसका था जीनोसाइड का केस। जीनोसाइड का मतलब ये होता है कि बहुत सारे लोगों की एक साथ हत्या कर देना। ये ICJ international court of justice में ये केस गया था। तो बेसिकली लीगल कंसिक्वेंसेस हो सकते हैं कि Israel के ऊपर यूनाइटेड नेशंस को स्ट्रिक्ट एक्शन ले ले, ठीक है, तो वो भी एक डर बना हुआ है। पाथ फॉरवर्ड, ठीक है, नेगोशिएटेड सीज फायर। तो सॉल्यूशन क्या है बेसिकली? सॉल्यूशन सिर्फ एक ही है कि सीज फायर करो, यानी कि वॉर को तुरंत बंद करो, दोनों साइड पास में आओ, बैठो, बात करो, नेगोशिएशन करो, कोई ट्रीटी साइन करो और ये जो है हिंसा को बंद करो। यही ओनली सॉल्यूशन है। So negotiation, the only practical solution is to crisis is negotiation and United Nations should come forward. एक पहले एक सॉल्यूशन आया था कि टू नेशन थ्योरी, जिसमें दो सेपरेट नेशन बना दो, ये यूएन ने एक सॉल्यूशन दिया था। सो, उसके बारे में भी बात की जा सकती है और जो सारे स्टेक होल्डर्स हैं उनको बुला के नेगोशिएट किया जाए और कोई पीसफुल सॉल्यूशन निकाला जाए, यही एंड में जो है वे आउट रहेगा। सो, ये इशू जो है द हिंदू न्यूज़पेपर के एडिटोरियल में आया था, इसको हमने कवर किया है। Thank you very much.